सल्मान खान ने साल 2023 की ईद के बाद अब अगले साल की ईद की प्लानिंग भी शुरू कर दी है क्योंकि सल्मान ने फैंस को अब अगली फिल्म का सौगात देने का मन बना लिया है और ये फिल्म करन जोहर की फिल्म होगी जिसमें सल्मान काम करेंगे और इस बाद पर अब जोहर ने एक फिल्म के लिए ओफर दिया है और ये ओफर करीब 25 साल बात दिया है ऐसी खबरें जंगल में आंग की तरफ फैल रही थी जिसको लेकर के फैंस दुविधा में थे कि सल्मान अगले साल ईद पर फिर से ट्रीट देने वाले हैं कि नहीं लेकिन अब खुद सल्मान खान ने इस खबर से परदा हटा दिया है और बिता दिया है कि उनको फिल्म का ओफर हुआ है जी हाँ मेडिया रिपोर्ट्स के अनुसार सल्मान अगले साल यानी की ईद 2024 की तैयारी में जुट गए हैं देखिए फिल्म को लेकर सल्मान खान ने अब ऐसा हिंट दिया है जि उनसे पूछा गया कि क्या वो करन जोहर के साथ कोई फिल्म कर रहे हैं तो सल्मान ने इस बात का जवाब देते हुए कहा करन जोहर हमेशा कहते हैं कि वे मुझसे डरते हैं मैंने उनकी पहली फिल्म में काम किया तो डर कैसा सल्मान ने आगे करन जोहर का जिकर करते हुए कहा उनका भी एक फिल्म के लिए फोन आया मेरे साथ ये बड़े मेकर डारेक्टर काम करना चाहते हैं और मैं भी चाहता हूँ कि उनके साथ काम करूँ सल्मान खार ने करन के साथ अपने प्रोजेक्ट की जानकारी नहीं दी अब ऐसे में सल्मान की इस बात से धुवा उठने लगी है कि सल्मान करन जोहर के फिल्म में काम करने वाले हैं इसे के साथ ऐसी कई रिपोर्ट्स ये भी हैं जिसमें दावा किया जा रहा है कि करण एक्शन फिल्म बनाने की प्लानिंग में हैं यानि सल्मान खान इस बार प्यारे से प्रेम बनकर नहीं बलकि भाई बनकर खूब मारधार करते नजर आएंगे जिसके डारेक्शन की जिम्मेदारी शेर्शाह के डारेक्टर विश्नु वर्धन को मिली है जी हाँ पिछले दिनों खबर आई थी कि करण जोहर ने फिल्म को डारेक्ट करने के लिए डारेक्टर को भी ऑन बोर्ड कर लिया है ऐसे में अब देखना दिल्चस्प होगा कि सल्मान खान और करन जोहर की ये जोडी सालों बाद किस तरह का ड्रामा लेकर आती है और लोग इस फिल्म के लिए कितना हाइप क्रियेट करते हैं ये भी देखने वाली बात रहेगी फिलाल तो फिल्म के प्री प्रोडक्शन वर सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलीवूड को और येस डोंट फोगेट तो प्रेस बेल इकन ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इंफोमेशन आप बिलकुल भी मिसना कर पाएं